हेलो साथियों, जय हिंद। स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। फ्रेंड्स, जो नोटिफिकेशन आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो वो Indian Army Agniveer का नोटिफिकेशन आ चुका है दोस्तों। शायद पहले मैं बता दूं आप लोग को, ये जो नोटिफिकेशन है वो IRO DELHI CANTT का है। तो जितने भी मेरे भाई दिल्ली और हरियाणा वाले क्षेत्र से आते हैं वो अभी अपने Agniveer का जो फॉर्म आया हुआ है आर्मी का वो ऑनलाइन कर लें। और दोस्तों सबसे खास जानकारी आप लोग को मैं बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारे जो कैंडिडेट मुझसे पूछ रहे थे कि सर जो Indian Army में जो अब कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा, जो हमारा मतलब फर्स्ट जो फेज़ होगा हमारा सीबीटी का, उसकी डेट क्या होगी। तो दोस्तों वो भी डेट आप लोग की क्लियर हो चुकी है, आप लोग ज़रा गौर से ध्यान देना। तो यहाँ पे दोस्तों जो लिखा हुआ है, जो ऑनलाइन एग्जाम डेट 17 अप्रैल 2023। तो दोस्तों मैं बता दूँ अभी आप लोग के पास समय बहुत कम बचा हुआ है। 17 अप्रैल से आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों ये दिल्ली कैंट में ही नहीं, जितने भी आपके स्टेट के जितने भी आपके एआरओ और बीआरओ लगते हैं, हर जगह की जो डेट होगी दोस्तों वो 17 अप्रैल होगी, ठीक है। जिन भाइयों ने फॉर्म अप्लाई कर दिया है वो अपनी एग्जाम की तैयारी करना भी स्टार्ट कर दें, क्योंकि अब आप लोग के पास बिल्कुल समय नहीं है। और Indian Army ने अपना जो रिक्रूटमेंट प्रोसीजर है वो बिल्कुल बदल दिया है, ठीक है। नोटिफिकेशन में मैं आज आपको मैं पूरा क्लियर कट करूँगा दोस्तों कि इस बार की जो ए, मतलब फॉर्म आप लोग जो भर रहे हो, एलिजिबिलिटी कंडीशन बिल्कुल अलग है। आज से जो पहले भर्ती होती थी, आज से एक डेढ़ साल पहले, तो दोस्तों उसमें भर्ती में इतना कुछ नहीं था। लेकिन दोस्तों इस बार जो की जो भर्ती में अगर आप लोग देखोगे तो इतना सब कुछ चेंज किया हुआ है दोस्तों। साथ साथ जो कैंडिडेट इस बार जो नए कैंडिडेट जो इस बार तैयारी कर रहे हैं तो किस प्रकार से तैयारी करें ताकि वो अपने फिजिकल तक पहुंच सके। बात करेंगे दोस्तों उसमें एज कट ऑफ की। एज कट ऑफ को लेकर के कैंडिडेट बहुत ही कंफ्यूज हैं कि सर हम हमारा फॉर्म क्यों नहीं भर रहा, हम फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, या फिर हम किस ट्रेड में फॉर्म भरें। तो दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप भी Agniveer GD की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग बुक ले सकते हो दोस्तों, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की बुक है। और दोस्तों ये बुक आप लोगों को ऑनलाइन माध्यम से या फिर आप आ, अपने नज़दीकी बुक स्टोर से भी जा कर के खरीद सकते हो, ठीक है। बात करेंगे दोस्तों इसमें कि इस बुक में दोस्तों क्या खास है। तो बुक में दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 2400 बहुविकल्पीय प्रश्न जो कि दोस्तों मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, जो कि आपको प्रैक्टिस करने में बहुत आसानी रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों इसके साथ आपको बेस्ट Practice Sets भी मिल रहा है ताकि आप अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकोगे। और दोस्तों साथ ही साथ आपको 50 सॉल्व Practice Sets भी मिलेंगे ताकि अगर आपको कोई डाउट रहेगा तो आप उसमें देख करके अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकोगे और एक अच्छा स्कोर एग्जाम में करने के लिए दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन की जो Agniveer NER GD की बुक है उसे आप परचेस कर सकते हो। ओके दोस्तों, अगर आपको इसे ऑनलाइन पर परचेस करना, साथ ही साथ अगर डिस्काउंट लेना है तो आप मेरे चैनल के दोस्तों डिस्क्रिप्शन में जा करके वहाँ से आप इसे, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है मैंने, तो आप वहाँ पे जा करके इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों बुक का अगर इंटरफेस की मैं बात करूँ तो बुक का जो इंटरफेस काफ़ी सही है। और हम यहाँ पे दोस्तों विशेष सूची की बात बात करते हैं तो यहाँ पे आपको दोस्तों स्टार्टिंग से पूरे 50 Practice Set मिलेंगे, ताकि दोस्तों आप लोगों को प्रैक्टिस करने में और दोस्तों जब आप एग्जाम में बैठोगे तो आपको ऐसा ना लगे कि आप कुछ वहाँ पे नया देख रहे हो, कुछ नया क्वेश्चन देख रहे हो, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन ऑलरेडी दोस्तों बुक में बहुत बढ़िया से दिए गए हैं। साथ ही साथ दोस्तों क्वेश्चन ही नहीं, इसके जो आंसर है वो भी बिल्कुल एक्सप्लेनेशन के साथ दिए हैं, ताकि आपको दोस्तों इतना सा भी डाउट नहीं रहे। क्योंकि दोस्तों आपको पता है साल भर की जो मेहनत होती है वो हमारी एक अच्छी बुक से ही तैयारी हो सकती है। अगर अच्छी तैयारी होगी, अच्छा स्कोर होगा तो आप Indian Army में सिलेक्शन ले सकते हैं। ओके दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों मैं बताता हूँ, अगर आपने बुक्स ली है तो दोस्तों आपको इसमें सारी काफ़ी सारी कैटेगरीज भी मिल जाएंगी। साथ ही साथ देखो आप इसमें GD भी ले सकते हो, Clerk भी और Tradesman और टेक्निकल की भी बुक आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपको बुक खरीदनी है तो आप वहाँ पे जा सकते हो। अब दोस्तों आ जाते हैं अपने मेन पॉइंट्स पे। तो मेन पॉइंट जो तो है हमारा वो है कि दोस्तों अभी जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे कि जो भाई Agniveer General Duty, मतलब जो बच्चे GD में फॉर्म डालना चाहते हैं वो बच्चे अपने क्लास टेंथ में उनका 45% टोटल होना चाहिए और हर सब्जेक्ट में दोस्तों 33% होना चाहिए। अब इसमें से काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर हमारा, हमने सीबीएसई बोर्ड से मतलब क्लास टेंथ करी है, उसमें तो सीजीपीए सिस्टम था, उसमें 33% का सिस्टम नहीं था। तो दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पे सीजीपीए वालों के लिए भी एक बात है, क्योंकि अगर आपका मिनिमम जो ग्रेड है दोस्तों वो सी टू होना चाहिए, सी टू से नीचे आपका ग्रेड नहीं होना चाहिए। ओके, और दोस्तों साथ ही साथ अगर आपके पास एल एम वी मतलब लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस है GD वालों को, तो वो ड्राइवर के लिए जा सकते हैं डायरेक्ट। तो दोस्तों ड्राइवर वालों को यहाँ पे प्रेफरेंस फर्स्ट मिलेगा। मैं पहले बता दूं, अगर आपके पास लाइसेंस है, ड्राइविंग लाइसेंस है, तो आपको इसमें प्रेफरेंस मिलेगा पहले। साथ ही साथ दोस्तों Agniveer Technical वाले में जिन बच्चों के पास आईटीआई है तो उनकी तो दोस्तों वाह वाही है, क्योंकि जिन भाइयों का आईटीआई का सर्टिफिकेट लगा देंगे तो उनका दोस्तों सिलेक्शन यहाँ पे पक्का हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों अभी आपको मैं पूरा बता दूं कि सबसे पहले आपका एग्जाम होने वाला है जो कि 17 अप्रैल से है, और आप लोग अपनी तैयारी में जुट जाइए जल्द से जल्द। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हर जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप लोग को यहाँ पे मैं बता दूं कि Agniveer GD के लिए जो हाइट क्राइटेरिया वो भी दोस्तों बढ़ा दी है। पिछले साल दोस्तों इसकी 169 सेंटीमीटर होती थी, अब जाकर के दोस्तों इसकी 170 सेंटीमीटर कर दी गई है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे एज कट ऑफ की, तो एज कट ऑफ की जो मैं बता दूं दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि एज कट ऑफ इस बार जो रहने वाली है वो है हमारी 1 अक्टूबर 2002 से लेकर के 1 अप्रैल 2006 तक। तो जो भी कैंडिडेट इस एज के बीच में आते हैं वो कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको पता है कि इस बार जो एज रह गई है वो 17 से 21 साल तक की है, ना कि 23 साल की। तो आप लोग देख, देखते रहो। साथ ही साथ अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पे आप लोग को इंसेंटिव मतलब बोनस मार्किंग भी मिलेगी। जो मेरे भाई रिलेशन कैटेगरी से आते हैं उनको GD में 20 मार्क्स मिलेंगे, और जो भाई मेरे स्पोर्ट्समैन में आते हैं, चाहे वो international level, state level, junior, senior, university level, जो भी आपने खेला है, आप लोग को 15 से लेकर के पूरे 5 मार्क्स तक मिलने वाले हैं। तो मेरे भाई लोग आप लोग अच्छे से तैयारी करो। और एनसीसी वालों को मैं पहले बता दूं, एनसीसी वाले के लिए इस बार थोड़ा कुछ चेंज नहीं हुआ है। एनसीसी का पहला ये आपको हो गया, क्योंकि इसमें होता क्या था दोस्तों, एनसीसी वालों का पहले जो एग्ज़ाम था वो नहीं होता था, लेकिन अभी आपको एग्ज़ाम वहाँ पे देना पड़ेगा। हालांकि सी सर्टिफिकेट वालों को 20 मार्क्स मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट वालों को 10 मार्क्स और ए सर्टिफिकेट वालों को 5 मार्क्स। ओके, जय हिंद।